कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। बाय the way आज हम बात करने वाले हैं इन सारे मॉड्यूल्स का Using experience की मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ तो ये आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो चलिए आज हम बात करते हैं ऐसे power bank module को आपको लेना चाहिए या फिर ये वाला मॉड्यूल। सारे मॉड्यूल्स के बारे में जानेंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। तो धन्यवाद। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टी पी चालीस छप्पन module. टी पी चालीस छप्पन module को आप यूज कर सकते हो सिंगल बैटरी मतलब टू एम्पियर तक के बैटरी को चार्ज करने के लिए। इससे ज़्यादा एम एच के बैटरी को चार्ज करने के लिए आपको इसको यूज़ करेंगे तो इसकी आईसी ख़राब हो जाती है और ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इसमें दो इंडिकेटर लाइट्स दिए गए हैं, एक रेड है और एक ब्लू है। और इस मॉड्यूल्स का आईसी नंबर ही होता है टी पी चालीस छप्पन, जिसको आप देख सकते हैं। मैं जूम कर रहा हूँ, चालीस छप्पन आपको दिखाई दे रहा होगा। और इसमें bms भी है, जिससे आप बैटरी अधिक देर तक भी चार्ज रहेगा। मतलब आप छोड़ भी देंगे चार्जिंग के लिए तो ये over charging protection, short circuit protection, सारे प्रोटेक्शन आपको देगा। और ये माइक्रो यूएसबी में है, टाइप सी में भी अब आ चुका है। आप इनको बदलना चाहे तो बदल सकते हैं, इस पर भी मैं वीडियो लाऊंगा। और देख सकते हैं यहाँ पे ये बहुत ही बढ़िया मॉड्यूल है फ्रेंड्स। तो सबसे पहली बात कि इसको आपको ले लेना चाहिए। बाय the way मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ आपको। तो ये अभी आप मेरे पास देख सकते हैं, इसमें मैंने टी पी चालीस छप्पन module को यूज़ किया है और अच्छे से टेप लगा दिया है। अब ये फुल्ली चार्ज हो चुकी है और इस पर ब्लू लाइट ग्लो हो चुका है और ये अच्छे से वर्क करता है। ये दो हज़ार एम एच की बैटरी है, lithium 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 ion battery. और ये बैटरी बहुत ही पावरफुल है क्योंकि इसमें वेट है। तो आप भी बैटरी ले लिथियम आयन बैटरी, तो आप उसका वेट चेक कर ले, जिसका ज़्यादा वेट रहेगा वही बहुत ओरिजिनल लिथियम आयन बैटरी होगी। तो देख सकते हैं ये फुली चार्ज हो चुकी है। मैं इसको प्लग आउट करता हूँ, देख सकते हैं लाइट बंद हो चुकी है और इसको प्लग इन करने पर फिर से लाइट ऑन हो जाएगी। रेड वाली लाइट देख सकते हैं और रेड वाली लाइट टेप से ढक चुकी है तो इसलिए वो दिखाई नहीं दे रही है। तो फ्रेंड्स इस वाले मॉड्यूल में केवल यही प्रॉब्लम है कि इसकी आईसी ख़राब हो जाती है जल्दी। तो आप ले सकते हैं। बाय the way इस मॉड्यूल को आप भी आप ले सकते हैं जो कि टाइप सी में आ रहा है। और ये मॉड्यूल आपको बहुत ही बढ़िया पड़ेगा क्योंकि इस मॉड्यूल में आपको टू आर टू का इंडक्टर दिया गया है, जो कि इस वाले डिस्प्ले वाले power bank module में भी दिया गया है टू आर टू का इंडक्टर। और ये देख सकते हैं इसमें भी टू आर टू का इंडक्टर दिया गया है। ये भी power bank है क्योंकि इसमें भी यूएसबी का ऑप्शन दिया गया है। और ये भी two ampere five और टू एम्पियर आउटपुट में दे देता है अच्छे से। और ये टाइप सी फास्ट चार्जर से अभी आप चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए अब देख सकते हैं यहाँ पे चार इंडिकेटर दिए गए हैं जीरो से हंड्रेड वोल्ट चार्जिंग के चार्जिंग को इंडिकेट करने के लिए। और तो इसको आप बीस हज़ार से तीस हज़ार एम एच तक के बैटरी को चार्ज अच्छे से कर सकते हैं। और इस वाले मॉड्यूल से चालीस हज़ार एम एच तक के power bank module को चार्ज बैटरीज को चार्ज कर सकते हो। और इसमें और बात कर लेते हैं अब इसी मॉड्यूल के बारे में, तो इस वाले मॉड्यूल में देख सकते हैं यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और फिर five volt two point four ampere तक आउटपुट देगा ये वाला मॉड्यूल, और ये फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट करेगा ग्रीन वाला यूएसबी पोर्ट। और देख सकते हैं इसमें भी टू आर टू का इंडक्टर है और इसमें आईफोन के चार्जर से अभी आप इसे चार्ज कर सकते हैं और माइक्रो यूएसबी से भी, और आप टाइप सी से भी इसे चार्ज कर सकते हैं अच्छे से। तो देख सकते हैं ये भी मॉड्यूल बहुत ही बढ़िया है, इसे भी आप ले सकते हैं power bank बनाने के लिए, बहुत ही बेस्ट मॉड्यूल है फ्रेंड्स। ये भी बेस्ट मॉड्यूल था power bank बनाने के लिए और बैटरी पैक को चार्ज करने के लिए भी ये बेस्ट मॉड्यूल है। तो देख सकते हैं। अब बात करते हैं, ये मेरे पास ट्वेंटी फाइव एम्पियर का ये bms है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। ये bms twenty five ampere का है, 3s bms है और इसमें दिया गया है one point two M M का वायर ऐड करने के लिए, मतलब आप अच्छे से पच्चीस एम्पियर तक का बैटरी पैक इसे बना सकते हैं। अच्छा वर्क करता है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स और ये मॉसफेट से मॉसफेट वाला है bms, और इससे बैटरी पैक बना सकते हैं। इसका प्राइस है ये one eighty rupees, offline market में मुझे मिला है। ऑनलाइन आपको तीन या चार सौ का मिल जाएगा फ्लिपकार्ट पे। और फिर देख सकते हैं ये टेन एम्पियर का bms है और ये मुझे ओनली नाइन्टी रुपीज़ का पड़ा है ऑफलाइन मार्केट में। देख सकते हैं टेन एम्पियर का bms है, ये भी 3s है और बहुत ही बढ़िया bms है ये भी फ्रेंड्स। और तो ऐसे मॉसफेट वाले bms अच्छे पड़ते हैं आईसी वाले bms से, क्योंकि आईसी जल्दी ख़राब ना हो जाती है। और देख सकते हैं ये Voltage booster module है, जिससे आप वोल्टेज बूस्ट कर सकते हैं। 3.7 वोल्ट को 40 वोल्ट भी कर सकते हैं। बाय the way ampere ज़्यादा रहेगा तब। ये करता क्या है फ्रेंड्स, क्योंकि ये अगर आपके पास 3.7 वोल्ट ही है और एम्पियर ज़्यादा है तो उसको वो एम्पियर को ये वोल्ट में बदल देता है, जिससे आपका एम्पियर को ये वोल्ट में बदल देगा, 10 20 30 वोल्ट तक ये बना देगा अच्छे से। ये मॉड्यूल भी बहुत ही बढ़िया है। इसका ही आता है एक और मॉड्यूल इसके ही जैसे जस्ट स्टेप डाउन मॉड्यूल। तो इसमें इन जो है इधर है इंडक्टर और उधर आउट की तरफ रहता है इंडक्टर। तो क्योंकि अब स्टेप डाउन वाले मॉड्यूल में वोल्टेज को कम करके एम्पियर को बढ़ा देता है, यही करते हैं ये मॉड्यूल्स। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। धन्यवाद।